कि अगर देश भारत की विपक्षी पार्टियाँ ईवीएम के खिलाफ चुनाव बहिष्कार कर दें तो यह अंतर्राष्ट्रीय मुद्दा बन जाएगा, पूरी दुनिया में यह छा जाएगा और फिर भारत के तानाशाहों को ईवीएम बंद करनी पड़ेगी, फिर दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा।
ईवीएम है भारत में तानाशाही का कारण, बौद्ध भिक्षु ने विपक्ष की खोली पोल। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, मैं हूँ पराग महेंद्र, आप देख रहे हैं National Chaupal. लोकसभा का चुनाव हो या फिर हो विधानसभा का चुनाव, चुनाव के नतीजों के पहले और नतीजों के बाद जिस मसले को लेकर लगातार सोशल मीडिया से लेकर तो मेन स्ट्रीम के मीडिया पर बहस और चर्चा छिड़ी हुई दिखाई देती है, वो है ईवीएम को बैन करने को लेकर मुद्दा। और ईवीएम को बैन करने को लेकर तमाम तरीके से राजनीतिक पार्टियों के नेता हो, सोशल एक्टिविस्ट हो, सामाजिक और राजनीतिक मुद्दों पर अपनी बात मुखरता से कहने वाले लोगों ईवीएम को बैन करने को लेकर अपनी प्रतिक्रिया दर्ज करते हुए दिखाई देते हैं। और ऐसे में अब फिर एक बार लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद वही देखा गया, तमाम प्रदेशों में होने वाले विधानसभा के चुनाव के नतीजों के बाद उसी मुद्दे को लेकर लगातार राजनीतिक पार्टियों के नेताओं के माध्यम से खासतौर विपक्ष के जरिए अनेकों अनेकों बातें ईवीएम को लेकर कही गई। और बता दें कि अब तमाम प्रदेशों में खासतौर पर झारखंड और महाराष्ट्र में जो होने वाले विधानसभा के चुनाव है, इस विधानसभा चुनाव के पहले फिर एक बार ईवीएम को बैन करने को लेकर मसला कहीं ना कहीं सबसे ज्यादा सुर्खियों में देखा जा रहा है। इलेक्शन कमीशन, चुनाव आयोग बार-बार इस बात को साबित करने में लगा हुआ होता है कि ईवीएम के माध्यम से किसी भी तरीके से कोई धांधली नहीं हो सकती, ईवीएम के जरिए पूरी तरीके से पारदर्शिता के आधार पर चुनाव होता है। और तमाम राजनीतिक पार्टियों के नेता खासतौर पर विपक्ष की बात करेंगे तो विपक्ष भी कहीं ना कहीं अपनी भूमिका शत प्रतिशत स्पष्ट तरीके से ईवीएम के खिलाफ अपने बयान, अपनी भूमिका रखते हुए नहीं दिखाई देते। आखिर इसके पीछे की क्या कुछ वजह है, वो तमाम चीजें हम समझने की कोशिश करेंगे और बताएँगे कि आखिर इस मसले पर इसके पीछे की सच्चाई क्या है, वास्तविकता क्या है। इसके साथ साथ इस पूरे के पूरे मामले को लेकर बौद्ध भिक्षु सुमित रतन, इन्होंने काफी कुछ कहा है। सुमित रतन इनके माध्यम से एक वीडियो जारी किया गया है, जिस वीडियो में उन्होंने इस पूरे के पूरे मसले को लेकर गंभीरता से हर एक बातों का खुलासा किया है और बताया है कि आखिर विपक्षी दल की जो भूमिका है ईवीएम को लेकर क्यों स्पष्ट नजर नहीं आती, आखिर ईवीएम को बैन करने को लेकर तमाम राजनीतिक पार्टियों के नेता या इनकी पार्टियाँ क्यों एकत्रित होते हुए नहीं दिखाई पड़ती। ये बयान आपके साथ साझा कर रहे।
के मालिकों, मैं बौद्ध भिक्षु सुमित रतन, पूरे देश में ईवीएम के खिलाफ आंदोलन किया गया।
बहुत सारी पार्टियों के नेताओं ने ईवीएम के खिलाफ मोर्चा खोला। बहुत सारे सामाजिक, राजनीतिक, धार्मिक, आर्थिक लोगों ने ईवीएम के खिलाफ मोर्चा खोला। पिछले 10 वर्षों में लगभग 5000 से ज्यादा आंदोलन ईवीएम के खिलाफ हुए। सुप्रीम कोर्ट के बड़े-बड़े वकील, बड़े-बड़े समाज सेवी सर पटक करके चिल्लाते रहे कि ईवीएम गड़बड़ है, ईवीएम गड़बड़ है, तब भी जबरदस्ती बेईमानी से सत्ता पर स्थापित लोगों के कान में जूं तक नहीं रहेगा। अभी एक बहुत बड़ी खबर आ रही है, अमेरिका के अरबपति टेस्ला के मालिक बहुत बड़े आदमी हैं, जिन्होंने नासा से भी चार कदम आगे चलकर स्पेस क्षेत्र में बहुत बड़ा योगदान किया है। वो विज्ञानवादी हैं, तर्कवादी हैं। उन्होंने ये दावा किया है कि ईवीएम हैक हो सकती है, ईवीएम से बेईमानी हो सकती है, ईवीएम प्रोग्रामिंग कार्यक्रम है, ईवीएम बैटरी से चलता है, अर्थात ईवीएम से धांधली की गुंजाइश है। ये बहुत बड़ी बात है। ये बहुत बड़ी बहस पर आदरणीय एलन मस्क ने बहुत बड़ा अपना योगदान किया है, सच्चाई लोगों को बताने का प्रयास किया है जो उनके मन में आ रहा था।
तो यहाँ पर सबसे पहले उस बात का खुलासा Bhante Sumit Ratan इनके माध्यम से किया गया है। उन्होंने कहा है कि जिस तरीके से देश में लंबे समय से तकरीबन पिछले 10 वर्षों से 5000 से ज्यादा आंदोलन ईवीएम को बैन करने को लेकर हुए, उसके बावजूद भी सत्ता पक्ष इस मामले को लेकर किसी भी तरीके से कोई ठोस कार्रवाई करने के लिए या फिर चुनाव आयोग से इस बात की अपील करते हुए नहीं दिखाई देती कि तमाम राजनीतिक पार्टियों के नेताओं ने ईवीएम के खिलाफ कहीं ना कहीं संकोच और सवाल निशान के कटघरे में खड़े करने का काम किया है। इसी के साथ साथ ईवीएम को बदलने की जो मांग की है, इस ईवीएम को बदलकर बैलेट पेपर के आधार पर चुनाव हो। विपक्ष ने कहीं ना कहीं भूमिका ली है, उसके बारे में हम आगे तो बात करेंगे, लेकिन सत्ता पक्ष जिस तरीके से लंबे समय से इस बात को कहने के बया बताने में, साबित करने में लगा हुआ है कि हम इस देश के अंदर सबसे बड़ी पार्टी है, इस दुनिया में हम सबसे बड़ी पार्टी है और इस दुनिया में सबसे पार्टी होने के बावजूद हमारे पास में जो जनाधार है, हमने पिछले 10 वर्षों में जो काम किया है वो इतना काबिल तारीफ है कि लगातार देश की जो जनता है वो हमें अपने सरकार में फिर एक बार लाने के लिए लगातार वोट करते हुए दिखाई देती है। आखिर उनके बयानों में, उनके काम करने में इतनी ज्यादा ताकत है, उनको पूरे देश से इतना ही कहने के जन प्रेम मिल रहा है, उनको जन समर्थन मिल रहा है, उनकी सरकार बन रही है, तो कहने के ईवीएम को बदलकर क्यों बैलेट पेपर के आधार पर चुनाव नहीं होता। इसके साथ साथ Bhante Sumit Ratan ने इस बात पर भी गौर किया है कि जिस तरीके से तमाम राजनीतिक पार्टियों के नेताओं के साथ साथ सुप्रीम कोर्ट के बड़े-बड़े वकीलों, सोशल एक्टिविस्ट, बुद्धिजीवियों के माध्यम से ईवीएम को कहने के बैन करने को लेकर, बंद करने को लेकर जो अपनी आशंकाएं जताई है, जो संकोच दर्ज किया है, उसके बावजूद भी चुनाव आयोग के मन मस्तिष्क में ये बात क्यों नहीं समझ आ रही, या फिर क्यों वो इस पूरे के पूरे ईवीएम, इस मशीन को बदलने का काम कर, नहीं कर रहे। इतना ही नहीं, आगे चलकर उन्होंने ये कहा कि इस भारत के साथ साथ दुनिया में जो अपना नाम शुमार है, जिनको लेकर सोशल मीडिया से लेकर तो मेन स्ट्रीम के मीडिया पर उनके किए गए ट्वीट से पूरा का पूरा ट्रेंड बन जाता है, ऐसे एलॉन मस्क। एलॉन मस्क इनकी स्पेस एक्स नाम से अपनी एक कंपनी है जो कि स्पेस रॉक स्पेस में अपने रॉकेट भेजने का काम करती है। अपने आप में एक बड़े इंजीनियर है, इतने बड़े उद्योगपति है कि उन्होंने इस देश के अंदर और दुनिया में चलने वाले ट्विटर और एक्स के तक उन्होंने खरीद लिया और आज उसके वो सीईओ है। तो इतने बड़े शख्सियत को लेकर, शख्सियत के माध्यम से जो बयान जारी किया गया कि ईवीएम को हैक किया जा सकता है, ईवीएम में धांधली की जा सकती है, ईवीएम को लेकर कहीं ना कहीं कंट्रोलिंग जो है वो सिस्टम बिठाया जा सकता है, उसको कंप्यूटर के जरिए कहीं ना कहीं तकनीकी आधार पर उसको अपने तौर तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। ये बड़े सवाल एलोन मस्क इनके माध्यम से उठाए गए, उसके बावजूद भी जो सत्ता पक्ष है आखिर क्यों इस मसले पर गंभीरता से अपनी भूमिका दर्ज करता हुआ नहीं दिखाई दे रहा। ये तमाम बातें Bhante Sumit Ratan इनके माध्यम से कही गई है। आगे भी काफी कुछ कहा गया है, वो भी बयान आपके साथ साझा करेंगे।
मैं स्वयं पिछले 10 सालों से बराबर ये कहते आए हैं कि ईवीएम पर जब विश्वास नहीं है तो चुनाव आयोग को, भारत सरकार को ईवीएम बंद कर देना चाहिए और बैलेट पेपर से वोटिंग कराना चाहिए। लेकिन सरकारें न सुनने को तैयार हैं, न चुनाव आयोग मानने को तैयार है। जितना जिम्मेदार ईवीएम के लिए बीजेपी है, भाजपा सरकार है, उससे कई गुना ज्यादा भारत की विपक्षी पार्टियां हैं, क्योंकि हर बार ये चुनाव लड़ती हैं, ईवीएम का विरोध भी करती हैं, हर बार ये चुनाव भी लड़ती हैं। जब इन्हें ये पता है कि ईवीएम खराब है, ईवीएम से बेईमानी हो सकती है, बीजेपी भ्रष्टाचारी पार्टी है और चुनाव में हर बार लड़ते हैं, जब इन्हें पता है कि बीजेपी ईवीएम से चुनाव जीत लेगी, आप कभी जीत नहीं सकते, तो चुनाव में शामिल क्यों होते हैं? मैं बहुत बड़ी बात बता रहा हूं आज आप लोगों को कि अगर देश भारत की विपक्षी पार्टियां ईवीएम के खिलाफ चुनाव बहिष्कार कर दें तो यह अंतर्राष्ट्रीय मुद्दा बन जाएगा, पूरी दुनिया में यह छा जाएगा और फिर भारत के तानाशाहों को ईवीएम बंद करनी पड़ेगी, फिर दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा।
यहां पर एक बात का फिर एक बार खुलासा करने का काम Bhante Sumit Ratan इनके माध्यम से किया गया है कि तमाम राजनीतिक पार्टियाँ जो ईवीएम को लेकर मोर्चा खुले हुए हैं, ईवीएम के खिलाफ अपनी बातें, अपने बयान जारी करते हुए दिखाई देती है, लेकिन जब चुनाव आ जाता है तो चुनाव के दौरान यही राजनीतिक पार्टियाँ उसी ईवीएम के ज़रिए चुनाव लड़ने के लिए तैयार हो जाती है। अगर इन राजनीतिक पार्टियों को ये पता है कि ईवीएम के माध्यम से हम अगर चुनाव लड़ते भी है, हम जीत नहीं पाएँगे, उसके बावजूद भी आखिर ये राजनीतिक पार्टियाँ क्यों बार बार ईवीएम के माध्यम से चुनाव लड़ने का काम करती है? अगर सही मायने में अगर ईवीएम को बदलना है तो इसके सबसे सफल और सबसे कहीं ना कहीं निर्णायक जो निर्णय होगा, जो फैसला होगा, वो इस मुताबिक होगा कि तमाम जो विपक्षी दल की पार्टियाँ एकत्रित होकर, एक साथ होकर चुनाव का बहिष्कार कर दे तो यह मुद्दा सिर्फ़ और सिर्फ़ देश नहीं तो यह अंतरराष्ट्रीय मुद्दा बन जाएगा। और मजबूरन तौर पर भारत के निर्वाचन आयोग को, इस देश के सत्ता पक्ष को ईवीएम को बदलना यह सबसे पहली मांग हो जाएगी। और इसी के साथ साथ बता दें कि राजनीतिक पार्टियों में खासतौर पर जब विपक्ष की बात की जा रही है तो कांग्रेस के नेता दिग्विजय सिंह इनके माध्यम से ईवीएम को लेकर चुनाव के पहले लोकसभा 2024 के चुनाव के दौरान काफ़ी कुछ कहा गया, लेकिन उनका बयान भी पूरी तरीके से विरोधाभास वाला नहीं देखने को मिला। उनका बयान उनके माध्यम से की गई प्रतिक्रिया एक खाना पूर्ति की तरफ़ ही के माध्यम से ही देखी गई। अब सवाल यह है कि आखिर ईवीएम को लेकर लगातार पूरे देश और दुनिया से जो आवाज़ उठ रही है, वो भारत के निर्वाचन आयोग के कानों में क्यों नहीं पहुँच रही? आगे क्या कुछ कहा गया है, आगे तमाम बातों से आपको रूबरू करवा।
लेकिन अगर ईवीएम आज ज़िंदा है, ईवीएम अगर आज चल रही है तो इसमें विपक्षी पार्टियों का बहुत बड़ा योगदान है। ये रोना रोते हैं हार जाने के बाद कि ईवीएम खराब है, लेकिन हर बार चुनाव लड़ते हैं। जब आपको मालूम है कि हम चुनाव लड़ेंगे, ईवीएम से हार जाएँगे, फिर चुनाव ही क्यों लड़ते हो? ये पागलपन है। फिर भी विपक्षी पार्टियाँ मुखर होकर के ईवीएम के खिलाफ नहीं आ रही हैं। भारत के विज्ञानवादी, तर्कवादी तमाम बड़े-बड़े लोगों ने ईवीएम पर आशंका जताई है कि हेराफेरी हो सकती है, बेईमानी हो सकती है, फिर ईवीएम क्यों चल रहा है? अगर ईवीएम है तो लोकतंत्र नहीं है, अगर ईवीएम है तो संविधान नहीं है, अगर ईवीएम है तो न्याय व्यवस्था नहीं है, क्योंकि ईवीएम से कोई भी चुनाव जीता जा सकता है। ये एलन मस्क ने बयान देकर के इस चर्चा को फिर ताजा कर दिया है। मैं अपील करूँगा भारत के सभी जिंदा लोगों से, सामाजिक लोगों से, विज्ञानवादी, तर्कवादी, संविधानवादी लोगों से, सत्ता पक्ष के उन समझदार लोगों को जो विज्ञान पसंद है, तर्क पसंद है, संविधान पसंद है, लोकतंत्र को पसंद करते हैं, कि इस मुहिम वो शामिल हों कि भारत में ईवीएम बैन किया जाए। जिस देशों ने ईवीएम को बनाया है उन देशों ने ईवीएम को बैन कर दिया है, आखिर तुम क्यों चला रहे हो? तमाम विकसित देश, भारत तो विकासशील है, तमाम बड़े-बड़े विकसित देशों में जहां बहुत तरक्की हो गई है, जो देश आपसे 50 साल आगे चल रहे हैं हर क्षेत्र में, उन देशों में ईवीएम को बैन कर दिया गया है, भारत में क्यों चल रहा है? मैं पुरजोर समर्थन करता हूं इस बात का कि ईवीएम से धोखाधड़ी हो सकती है और उन सभी नेताओं का धन्यवाद दूंगा जो आए दिन ईवीएम के खिलाफ बोलते रहते हैं, आवाज उठाते रहते हैं। और जो नेता मुंह में दही जमा करके बैठे हैं वो भी जागरूक हो जाएं। अगर आपकी मूक सहमति ईवीएम पर है तो आप कभी भी यहां एमपी एमएलए नहीं बन सकते हो। जीतेगा वही जो पावर में होगा। धोखाधड़ी हो सकती है, इसलिए एक माहौल बनाया जाए एक बार फिर पूरे देश में कि ईवीएम को हटाया जाए। ईवीएम संविधान के खिलाफ है।
यहाँ पर सुमित, Bhante Sumit Ratan ने इस बात को दोहराने का काम किया है कि ईवीएम अगर जब तक कि जिंदा रहेगा तब तक इस देश के अंदर तानाशाही बरकरार रहेगी, क्योंकि ईवीएम से जो चाहे वो चुनाव जीत सकता है। जिसके गिरफ्त में, जिसके नियंत्रण में ईवीएम है, वो राजनीतिक पार्टी बार-बार अपने आप को सत्ता में लाने के लिए कहने की काबिल होते हुए दिखाई देगी। और लगातार पिछले तीन बारी से भारतीय जनता पार्टी का सत्ता में एक के बाद एक बार लगातार वापसी करना, ये कहने के सवालों के कटघरे में खड़े करने का काम करता है। और उसी मसले को लेकर अब फिर एक बार इस चर्चा को छेड़ने का काम एलोन मस्क इनके माध्यम से किया गया है कि ईवीएम पर सवाल निशान खड़े किए हैं, ईवीएम पर धांधली हो सकती है, ईवीएम को हैक किया जा सकता है, उसे अपने नियंत्रण में लिया जा सकता है। और इसी के साथ साथ तमाम ऐसे देश जिन्होंने ईवीएम को बनाया है, वो तमाम देशों ने ईवीएम को कब का ही बैन कर दिया है। इसमें जापान हो, बांग्लादेश हो, अमेरिका हो, ऐसे तमाम जो बड़े देश जो अपने आप में एक ऐसी शख्सियत रखते हैं, एक ऐसा प्लान रखते हैं जो अगर तुलनात्मक रूप से देखा जाए तो तकरीबन अपने आप में वो 50 वर्ष आगे चल रहे हैं। भारत से तुलना में देखा जाए तो वो अपने आप में 50 वर्ष आगे चल रहे हैं। ऐसे देशों ने जब ईवीएम को हटाकर बैलेट पेपर के आधार पर चुनाव करना शुरू कर दिया है और लगातार उनका ये चुनाव, चुनाव जो प्रक्रिया है वो जारी है, तो भारत में आखिर ऐसा क्यों नहीं हो रहा? इसके पीछे का आखिर क्या कुछ कारण है? तो इसकी सबसे पहली जो भूमिका है वो विपक्ष की आती है, और विपक्ष जब तक कि इस पूरे के पूरे मामले का जो संज्ञान सही तरीके से नहीं लेता तब तक ये मसला इसी तरीके से ही जारी रहेगा और परिवर्तन जो है, परिवर्तन जो चाहते हैं वो परिवर्तन हो नहीं पाएगा। लेकिन सुमित रतन, Bhante Sumit Ratan के माध्यम से काफी कुछ और भी कहा गया है, वो भी बात आपके साथ।
ईवीएम लोकतंत्र के खिलाफ है, ईवीएम पर किसी को विश्वास नहीं है। ईवीएम हटाना बहुत जरूरी है। एलन मस्क जी का हम धन्यवाद देते हैं कि उन्होंने बहस को जिंदा किया और मैं सभी लोगों से निवेदन करता हूं कि वो अपनी आवाज उठाएं और ईवीएम को बंद कराकर पोस्टल बैलेट से बैलेट से चुनाव कराकर इस देश में फिर पुनः लोकतंत्र स्थापित किया जाए। जो जीतेगा वो शासक होगा, जो हारेगा विपक्ष की भूमिका निभाएगा। कम से कम लोगों का फितूर जो है, मन में भरा है या सच्चाई है, वो सामने आनी चाहिए, यही हम चाहते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत साधुवाद।
तो यहाँ पर इस पूरे के पूरे मामले को लेकर Bhante Sumit Ratan ने काफी कुछ कहा, जिन्होंने एक के बाद एक तमाम मसलों को लेकर बड़े खुलासे किए। उनका साफ तौर पर एक बार और कहना है कि ईवीएम को अगर बैन नहीं किया जाएगा तो हम लोकतंत्र को जीवित नहीं रख पाएंगे। लगातार चुनाव प्रक्रिया को लेकर जनता का जो विश्वास है समय के मुताबिक कम होता हुआ दिखाई दे रहा है और ऐसे में ईवीएम को लेकर, मतदान को लेकर, चुनाव प्रक्रिया को लेकर लोगों का विश्वास अगर बरकरार नहीं रहेगा तो ये लोकतंत्र के लिए सबसे बड़ा खतरा है। लोकतंत्र को जीवित रखना है और पारदर्शिता के आधार पर अगर चुनाव करना है तो ईवीएम को बैन करने के अलावा और कोई पर्याय नहीं। इसीलिए देश में एक स्वस्थ लोकतंत्र के लिए ईवीएम को बैन करना ये सबसे ज्यादा जरूरी है और ईवीएम को बैन करने के बाद ही जब बैलेट पेपर के आधार पर चुनाव होंगे तो ये पारदर्शिता के अनुसार, ट्रांसपेरेंसी के आधार पर यह देखा जाएगा कि जो जीतेगा वो कहने की सत्ता में आएगा, जो हार जाएगा वो विपक्ष की भूमिका निभाएगा। अब इस पूरे के पूरे मामले को लेकर जो चर्चा और बहस छिड़ चुकी है, क्या चुनाव आयोग इस मामले की गंभीरता को समझकर देश के लोकतंत्र को बचाने के लिए अपनी जो सकारात्मक भूमिका निभाता है या फिर नहीं, इस वक्त का सबसे बड़ा सवाल है। इस पूरे के पूरे मसले को लेकर और इसके साथ साथ Bhante Sumit Ratan इनके माध्यम से कही गई तमाम बातों को लेकर आपकी क्या राय है, प्रतिक्रिया क्या है, लिखकर कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बने रहे National Chaupal के साथ। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।